तो मैं आता हूं सीधा पॉइंट पर। आज मैं आपको बताऊंगा व्हाट्सएप अकाउंट को हमेशा के लिए डिलीट कैसे करें, how to delete WhatsApp account permanently. इससे पहले मैं आपको ये बता दूं, अगर आप Whatsapp Account delete करेंगे तो क्या होगा, अगर आप सिर्फ व्हाट्सएप को डिलीट कर देंगे तो इससे क्या होगा। ठीक है, तो अगर आप अपने फोन से व्हाट्सएप को डिलीट कर देते हैं यानी कि अनइंस्टॉल कर देते हैं, तो इससे दोस्तों क्या होगा, जिसके भी मोबाइल में आपका मोबाइल नंबर सेव होगा, ठीक है, अगर वो आपकी चैट पर आएगा तो दोस्तों उसको ना आपका लास्ट सीन दिखाई देगा। आपने एक महीने पहले व्हाट्सएप को डिलीट किया था, दो महीने पहले किया था, जो भी आपका लास्ट सीन होगा वो उसको दिखाई देगा, आपकी चैट ओपन होगी, प्रोफाइल वगैरह उसको दिखाई देगी। ठीक है, लेकिन अगर आप अपने व्हाट्सएप अकाउंट को डिलीट कर देंगे और किसी के मोबाइल में आपका नंबर सेव होगा तो वो आपके अगर नंबर पर आएगा तो दोस्तों आपकी चैट ओपन नहीं होगी, उसको दोस्तों इस तरह से इनवाइट का ऑप्शन मिलेगा। आप देख सकते हैं यहां पर इनवाइट का ऑप्शन मिलेगा, वो ओपन करेगा, वो आपको इनवाइट के लिए एक लिंक भेज सकता है, लेकिन वो आपकी चैट को ओपन करके आपकी प्रोफाइल, आपका लास्ट सीन नहीं देख सकता। लेकिन अगर आप व्हाट्सएप को अनइंस्टॉल कर देंगे अपने मोबाइल से तो कोई भी बंदा आपकी चैट को ओपन करके आपका लास्ट सीन वगैरह देख सकता है। ठीक है, तो यही फर्क होता है दोस्तों व्हाट्सएप डिलीट करने से और Whatsapp Account delete करने से। ठीक है, तो अब आप देख लीजिए आपको क्या करना है। तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कैसे आप अपने Whatsapp अकाउंट को डिलीट करेंगे। तो इसके लिए दोस्तों आपको थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है व्हाट्सएप को ओपन करने के बाद, और इसके बाद आपको यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अकाउंट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा डिलीट my account, आपको इस पर क्लिक कर देना है। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों आपको अकाउंट डिलीट करने से पहले कुछ जानकारी यहाँ पर व्हाट्सएप आपको दे रहा है। अगर आप अपने अकाउंट को डिलीट कर देंगे तो इससे होगा क्या दोस्तों, इससे क्या होगा, जो भी आपकी मैसेज हिस्ट्री है, जितनी भी आपने चैट की है व्हाट्सएप पर, वो सारी की सारी डिलीट हो जाएगी। आपके जितने भी ग्रुप्स होंगे वो भी डिलीट हो जाएंगे। गूगल ड्राइव में जो आपका बैकअप है वो भी डिलीट हो जाएगा, और जो आपकी पेमेंट इंफॉर्मेशन है वो भी डिलीट हो जाएगी। कुल मिला के आपका व्हाट्सएप का पूरा डेटा डिलीट हो जाएगा, वो आपको दोबारा नहीं मिलेगा। अब यहां पर दोस्तों आपको नंबर चेंज करने का भी ऑप्शन मिलता है। व्हाट्सएप आपको बोल रहा है अगर आप अपना अकाउंट डिलीट नहीं करना चाहते, आपको नंबर चेंज करना है तो नंबर भी चेंज कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको अकाउंट ही डिलीट करना है तो आपको यहाँ पर नीचे आना है, यहाँ पर आपको अपनी कंट्री सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर ऐड कर देना है। नंबर ऐड करने के बाद आपको डिलीट my account पर क्लिक करना है। इसके बाद इस तरह से पेज ओपन होगा। अब यहां पर आपको कोई रीजन बता देना है व्हाट्सएप को, आप क्यों अपना Whatsapp Account delete कर रहे हैं। कोई भी एक ऑप्शन यहां पर आप सेलेक्ट कीजिए। इसके बाद नीचे डिलीट my account पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद एक पॉपअप आएगा, यहां पर भी आपको डिलीट अकाउंट पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहां पर व्हाट्सएप आपको फिर से एक बार यहां पर वार्निंग देगा कि अगर आप अपने व्हाट्सएप अकाउंट को डिलीट करते हैं तो आपका जो व्हाट्सएप का बैकअप है वो सारा का सारा डिलीट हो जाएगा, और अगर आपने किसी को व्हाट्सएप से पेमेंट की है और पेमेंट पेंडिंग में पड़ी हुई है तो दोस्तों वो भी कैंसिल हो जाएगी। ठीक है, इसके बाद यहां पर अगर आप फिर भी अपने अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं तो नीचे आपको डिलीट my account पर क्लिक कर देना है। इसके बाद कुछ टाइम प्रोसेस होगा और आपका जो Whatsapp अकाउंट है वो हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं अब यहाँ पर आप अपना एक नया नंबर से अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, या फिर अगर आप वही पुराने वाले नंबर से अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं तो पुराने वाले नंबर से भी अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन आपको बैकअप नहीं मिलेगा। तो अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करना।